Hello everyone, good day to all of you. कैसे हैं आप सभी? I hope you are doing great and this is Rani Gupta and welcome to Jai Ho academy. मैं अनअकैडमी में भी पढ़ाती हूँ, तो वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड हो जाएगी। वहाँ पे मैंने MPPSC mains को ध्यान में रखते हुए पेपर फोर्थ की एक सीरीज स्टार्ट की है, तो उसके काफ़ी लेसन अपलोड हो चुके हैं, तो आप एक बार जाकर वहाँ भी पढ़ सकते हैं, मुझे फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो का मोटिव। देखिए, आप लोग को मालूम है, पहले ही बताया जा चुका है कि MPPSC 2019 के प्रीलिम्स को ध्यान में रखते हुए जय हो एकेडमी द्वारा यहाँ पे प्रीलिम्स की तैयारी स्टार्ट करवाई जा रही है, जिसमें हम लोग कोशिश करेंगे कि बहुत ज़्यादा इसमें सिलेबस कवर करवा सकें और उनके अलावा भी आपको कहीं से भी कोई जानकारी मिलती है, इन्फॉर्मेशन MPPSC prelims को ध्यान में रखते हुए, तो प्लीज़ आप उन्हें भी रिवाइज़ करते चलें, उन्हें भी आप ऐड कर लें अपने जो भी आपका स्ट्रेटजी प्लान है उन सब में। ठीक है, तो जो MPPSC का जो मैंने सिलेबस डिस्कस किया था उसमें मैंने बताया था कि प्रीलिम्स में हम लोगों ने 11 टॉपिक देखे थे और उन 11 को हमने दो पार्ट में डिवाइड किया था। तो जो एक में 5 सब्जेक्ट थे और एक में 6 सब्जेक्ट थे। तो 5 सब्जेक्ट काफ़ी मेजर टॉपिक हैं जिनको 2 से 3 महीने में पढ़ना इतना ईजी नहीं होता है, लेकिन स्मार्ट स्ट्रेटजी कर पढ़ाई करके आप लोग प्रीलिम्स को क्वालिफाई कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम एक सिर्फ वे बताते हैं, बाकी मेहनत तो आपको खुद करनी होती है, है ना। तो जो आपने 5 सब्जेक्ट का जो एक मेजर टॉपिक बताया था वो तो आपकी स्टडी चलनी चाहिए, मतलब पढ़ाई उसकी चलनी चाहिए। जो 6 टॉपिक हमने अलग से बताए थे उसमें हमने पहले नंबर पे फोकस किया था अपना मेंस MPPSC के जो एक्ट हैं। हमने 3 एक्ट यहाँ पे बताए थे MPPSC के, 1955, 1989 और 1993, मतलब सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, उसके बाद SC/ST act 1989 और ह्यूमन प्रोटेक्शन राइट एक्ट, मतलब मानव संरक्षण अधिनियम जो ह्यूमन प्रोटेक्शन राइट एक्ट है वो 1993। ठीक है, तो हमें MPPSC prelims में 3 एक्ट पढ़ने होंगे, लेकिन मेंस में हमें 10 एक्ट पढ़ने होंगे। ठीक है, तो 10 एक्ट जो हम मेंस में पढ़ेंगे उसमें 3 एक्ट यही आपके ऐड रहेंगे। ठीक है, तो आज जो हमारा पहला एक्ट है, यानी कि पहला जो अधिनियम है हमारा, वो है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम, यानी कि सिविल राइट प्रोटेक्शन एक्ट 1955। ठीक है, तो आज हम लोग इस एक्ट को फोकस करेंगे। हालांकि मैंने यहाँ पे अपने खुद के नोट्स, जो शॉर्ट नोट्स हैं वो बनाए हैं, मैं उनसे ही आपको समझाऊंगी। और क्योंकि डेटा तो काफ़ी बुक में आपको अवेलेबल हो जाएगा, मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा लेंदी रहती है, मतलब थोड़ा सा उसकी जो लैंग्वेज है वो टफ रहती है, तो मैंने उसे ईजी लैंग्वेज में समझाने का प्रयास किया है। ठीक है, तो आप लोग इसे देख सकते हैं। बाकी आप लोग को अगर डिटेल में पढ़ना है उसे तो जो कि मेंस के अकॉर्डिंग होगा तो आप उसमें अलग से बुक में देख सकते हैं, ठीक है। और एक और बात मैं बता दूं कि जो ये एक्ट है हमारा सिविल राइट एक्ट, तो इसके हमने 3 पार्ट बनाए हैं। पहले पार्ट में मैं इसके सिर्फ इम्पॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करूंगी, जो भी इसके इम्पॉर्टेंट फैक्ट हैं या इसका जो आधार है, मतलब इसको किस बेस पे ये बनाया गया है, कहाँ से ये लिया गया है, कहाँ पे विस्तारित है, जो इसके इम्पॉर्टेंट फैक्ट हैं और कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, ये मैं बताऊंगी। हमारे सेकंड पार्ट में इसमें कितने सेक्शन हैं, उस मतलब कितनी धाराएं हैं और उस धाराओं के अंतर्गत क्या सजा का प्रावधान है इसके बारे में और कैसे उससे क्वेश्चन बनते हैं ये। और लास्ट पार्ट में हम इसके कुछ ऑब्जेक्टिव ऐड करेंगे, यानी कि सिविल राइट के जो ऑब्जेक्टिव हैं बुक से लिए गए हैं वो ऐड करेंगे। साथ में जो MPPSC prelims में 3-4 साल के पूछ चुके हैं प्रीलिम्स के में क्वेश्चन सिविल राइट एक्ट से, हम उसको भी ऐड करेंगे, ठीक है। तो इसके हम लोग 3 पार्ट बनाएंगे और आज इसका ये पहला पार्ट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए हम लोग पढ़ने क्या वाले हैं यहाँ पे, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम, ये यहाँ पे दिख रहा है, ये मेरा ही बनाया हुआ ड्राइंग है। ये सिविल राइट प्रोटेक्शन एक्ट 1955 यानी कि नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम। प्लीज़ आप इस नाम को बार बार देख लें, बार बार याद कर लें और जिन्हें याद है वो भी एक बार रिवाइज कर लें, क्योंकि एक बार तो ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया था कि जो सिविल राइट प्रोटेक्शन एक्ट 1955 है उसका पुराना नाम क्या है। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे उसने ऑप्शन दिया था अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 और अस्पृश्यता निवारण अधिनियम 1955। तो यहाँ पे निवारण नहीं है बल्कि अपराध है। आप इसको याद रखिएगा, काफी लोग इसमें कंफ्यूजन हो जाता है उन लोग को कि यहाँ पे जो अस्पृश्यता निवारण हो सकता है क्योंकि अस्पृश्यता को निवारण करने के लिए अधिनियम बनाया गया है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसका क्या नाम है, पूरा नाम अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955, ठीक है। तो आप इसमें ये देख लीजिएगा। देखिए यहाँ पे हम लोग जो आज डिस्कस करने वाले हैं वहाँ पे हम इसके उद्देश्य के बारे में पढ़ेंगे, इसका क्या मोटिव है मेन, इसमें कब संशोधन किया गया। उसके बाद ये अधिनियमित, अधिनियमित का मतलब होता है कि ये पहले अधिनियम नहीं रहता है, एक बिल रहता है और बाद में ये अधिनियम तब बनता है जब राष्ट्रपति इसमें साइन कर देते हैं, ठीक है। कोई भी जो बिल होता है वो अधिनियम तब बनेगा जब राष्ट्रपति उसमें साइन कर देंगे। तो हम ये पढ़ेंगे और उसका जो मेन आधार है कि मतलब 1955 का जो अधिनियम है उसका मेन आधार क्या है, तो हम इसके बारे में जानकारी लेंगे, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो इसका उद्देश्य है यहाँ पे लिखा हुआ है, सभी को मालूम है। हालांकि ये प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट तो नहीं है, लेकिन फिर भी आप इसको याद किए रहें क्योंकि वो मेंस में डायरेक्ट 3 नंबर में क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ठीक है। जो एक्ट वाला आपका टॉपिक है पेपर सेकंड, तो उसमें वो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि जो 1955 का सिविल राइट एक्ट है उसका उद्देश्य क्या है, 3 नंबर में आ जाता है। तो आप इसको याद कर लीजिएगा कि जो अस्पृश्यता है यानी कि जो छुआछूत है उसका प्रचार करना और उसका जो आचरण करते हैं, ठीक है, या फिर इस जो अस्पृश्यता है उसका जो प्रचार करते हैं, जो उसका आचरण करते हैं, या फिर उससे किसी भी प्रकार की जो जो निर्योग्यता है उसको लागू करते हैं, तो उन लोग को दंडित करने के लिए ये कानून बनाया गया है। ये इसका मेन मतलब कि ये अधिनियम बनाया गया है, ये मेन इसका उद्देश्य है, ठीक है। तो आप इससे याद कर लीजिएगा, आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। फिर हम संशोधन की बात करते हैं, तो ध्यान दीजिएगा, जैसा कि मैंने अभी बताया कि जो इसका पुराना नाम है वो क्या है, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955। लेकिन जो अस्पृश्यता अपराध अधिनियम है इसमें कुछ कमियां थीं 1955 में, जिसके चलते 1965 में एक समिति गठित हुई थी। कौन सी समिति थी वो? इलाया पेरुमल समिति। आप इसको भी याद कर लीजिए, कभी अनएक्सपेक्टेड क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि जो सिविल राइट एक्ट 1955 है उसमें संशोधन के लिए कौन सी समिति गठित की गई थी, तो वो कौन सी थी? इलाया पेरुमल समिति। और दूसरा क्वेश्चन बन सकता है कि इलाया पेरुमल समिति का गठन कब हुआ, तो आप याद कर लीजिएगा 1965 में, ठीक है। तो ये जो आपका अस्पृश्यता अपराध अधिनियम था 1955, इसमें काफ़ी कमियां थीं और उन कमियों को दूर करने के लिए 1965 में कौन सी समिति बनी थी? इलाया पेरुमल समिति। जब ये समिति बनी तो इसकी अनुशंसा पर इसमें बहुत संशोधन किए गए और जो जिसका सबसे बड़ा संशोधन था वो इसका नाम सबसे मतलब इसके नाम में निहित है, मतलब जो इसका नाम था वही पूरी तरह से क्या बदल दिया गया था, परिवर्तित कर दिया गया था। और अब इसे वर्तमान नाम से किस नाम से जानते हैं? सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, ठीक है। तो ये आपको इतने क्वेश्चन इसमें तैयार करने हैं संशोधन से कि 1955 का जो अधिनियम है उसमें संशोधन के लिए कौन सी समिति गठित हुई? इलाया पेरुमल। कब गठित हुई? 1965 में। और तीसरा क्वेश्चन आप पढ़ेंगे इसमें कि जो अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 है वो संशोधित रूप में कब सामने आया या कब प्रभावी हुआ, ठीक है। तो वो हुआ था 19 नवंबर 1976। तो इतनी चीजें आपको इसमें पढ़नी है, क्लियर है। उसके बाद देखते हैं, उसके बाद अधिनियमित, ये हमारा तीसरा इसमें टॉपिक रहेगा कि अधिनियमित का मतलब मैंने अभी बताया कि जो भी आपके पास बिल है वो अधिनियम तब तक नहीं बनेगा जब तक कि राष्ट्रपति उसमें साइन नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये अधिनियमित जो है, इससे क्वेश्चन कैसे बन सकते हैं कि अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 राष्ट्रपति द्वारा अनुमोदित कब किया गया, तो आप ये डेट याद रखिएगा प्लीज, 8 मई 1955, ठीक है। लेकिन वो क्वेश्चन यदि ये पूछते हैं कि अस्पृश्यता अपराध अधिनियम या कि सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 कब लागू हुआ, तो वो डेट आपको याद रखनी है 1 जून 1955। तो आपको ये दोनों ही डेट याद रखनी है। 8 मई को राष्ट्रपति ने साइन किए थे, यानी कि अनुमोदित किया था, और जैसे उन्होंने साइन किए थे तो वो अधिनियम बन गया था, ठीक है। लेकिन अधिनियम लागू कब होगा? जब केंद्र सरकार अपने शासकीय राजपत्र में इसे अधिसूचित करेगी। क्लियर है।
तो आपको दो डेट याद रखनी है कि जो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम है वो लागू कब हुआ, 1 जून 1955 को, लेकिन राष्ट्रपति ने उसे अधिनियमित कब किया था या अनुमोदित कब किया था, तो 8 मई 1955 में। और जो बीच का जो 8 मई से लेकर 1 जून के बीच में जो डेट थी, उस डेट में, उस दिन, उन दिनों में केंद्र सरकार ने अपने शासकीय जो राजपत्र है उसमें अधिसूचना जारी की थी कि अब हम इसे लागू कर रहे हैं। तो ध्यान दीजिएगा कि यदि वो कभी ऐसा क्वेश्चन पूछते हैं कि जो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम है या फिर कोई भी अधिनियम है वो लागू कब होता है, जब राष्ट्रपति उसे अनुमोदित करते हैं, जब केंद्र सरकार शासकीय राजपत्र में अधिसूचित करते हैं, जब या फिर सिविल जो माफ करिएगा जो हाई सुप्रीम कोर्ट है वो उसे ऐड करते हैं संविधान में, या जो भी ऑप्शन दे दें वो, तो ध्यान दीजिएगा कि राष्ट्रपति साइन करेंगे तब लागू नहीं होगा, जबकि जब राष्ट्रपति साइन करेंगे तो वो सिर्फ अधिनियम बनेगा। ठीक है, लागू कब होगा, जब केंद्र सरकार उसे अपने शासकीय राजपत्र में अधिसूचित करेगी। उसके बाद देखते हैं जो इसका आधार है हमारा, मतलब सिविल राइट एक्ट जो है वो आधार उसका क्या है, किस बेस पे वो बना है। तो उसके दो आधार हैं, आपको दोनों आधार पढ़ने हैं यहाँ पे, क्योंकि वो कभी-कभी पूछते हैं कि जो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 है वो अनुच्छेद 17 के आधार पर बना हुआ है या अनुच्छेद 35 से विहित है। तो ध्यान दीजिएगा कि सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, सिविल मतलब नागरिक अधिकार, नागरिक के अधिकार को संरक्षित करता है ये अधिनियम। तो अनुच्छेद 17 जो है हमारा और अनुच्छेद 35, इन दोनों से वो विहित है। कैसे? अनुच्छेद 17 जो है हमारे संविधान का, वो क्या बोलता है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 17 कि जो अस्पृश्यता है उसको समाप्त करना है, और जो भी उसका उसे समाप्त, जो भी उसे किसी रूप में पालित करता है तो उसको दंड मिलेगा, मतलब कि किसी भी रूप में पालन करने का निषेध करता है। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ पे नकारात्मक है, तो आप इसे याद रखिएगा कि अनुच्छेद 17 के तहत अस्पृश्यता को समाप्त करने का प्रावधान किया गया है। ठीक है, और यही चीज तो आप सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम में पढ़ते हैं कि वो अस्पृश्यता को समाप्त करने के लिए बनाया गया है। दूसरा, अनुच्छेद 35 किस प्रकार रिलेट है, तो अनुच्छेद 35 जो हमारा भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 35 है वो ये व्याख्या करता है कि संसद को अस्पृश्यता से संबंधित जो नियम बनाने की शक्ति प्रदान की गई है। किसको? संसद को। यह अनुच्छेद 35 के तहत ये प्रावधान है कि संसद को अस्पृश्यता से संबंधित नियम बनाने की शक्ति प्रदान है। और सेम चीज यहाँ पे है कि इसी के चलते, अनुच्छेद 35 के चलते ही तो संसद ने अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 पारित किया है। क्लियर है? तो ये चीजें आपको इसमें पढ़ना है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट या महत्वपूर्ण तथ्य।
देखिए इनसे तो डायरेक्ट वो क्वेश्चन पूछेंगे, जैसे आप अभी आपने देखा कि पुराना नाम इसका क्या था, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, निवारण नहीं है, अपराध अधिनियम है। ये क्वेश्चन पूछ चुके हैं Mppsc prelims में। उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं वर्तमान नाम क्या है, तो अभी आपने देखा कि सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, संशोधन कब प्रभावी हुआ, तो 19 नवंबर 1976। मैंने इसमें एक और चीज नहीं ऐड की कि इसे किस समिति की अनुशंसा पे यहाँ पे संशोधित किया गया था, तो आपको याद होना चाहिए इलाया पेरुमल, ठीक है। ये यहाँ पे आप समिति डाल सकते हैं, और वो समिति कब बनी थी, 1965 में, तो आपको ये भी याद रखना है जो कि ऊपर लिखा हुआ है। उसके बाद भारत गणराज्य के छठवें वर्ष में, ये तो बन जाएगा अगर नहीं भी आपसे क्वेश्चन ये आपने नहीं याद किया है, और वहां पे आप देखेंगे तो आप बहुत इजी तरीके से यहाँ पे लगा सकते हैं छठवें वर्ष कैसे, 1955 में बना और हमारा जो भारत है वो गणराज्य कब बना है, 1950 में, ठीक है। तो ये छठवें वर्ष में संसद द्वारा अधिनियमित किया गया है। उसके बाद इसका जो अधिनियमित संख्यांक है वो कितना है, 22 है, मतलब इसके पहले जो है वो 21 अधिनियम बन चुके हैं और इसका संख्यांक कौन से नंबर का है, 22 है। ये भी क्वेश्चन पूछ लेते हैं। उसके बाद राष्ट्रपति द्वारा अधिनियमित की डेट मतलब अनुमोदित कब हुआ, तो 8 मई 1955 को। लागू होने की तिथि कब थी, 1 जून 1955 को। और इसका विस्तार कहाँ पे है, तो संपूर्ण भारत में। ये आप ध्यान रखिएगा, 1955 का विस्तार कहाँ है, संपूर्ण भारत में। उसके बाद एक और चीज इसमें है कि इसमें टोटल धाराएं कितनी है या टोटल सेक्शन कितने हैं, तो जो 1955 सिविल राइट एक्ट है उसमें कुल धाराएं हैं 17। और जो यहाँ पे एक और क्वेश्चन पूछते हैं कि वैसे इसका जो जुर्माना है वो कितना है, या फिर जो सामान्य परिस्थितियां हैं उसमें अधिकतम दंड का प्रावधान कितना दिया गया है सामान्य परिस्थितियों में। यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा ये सामान्य परिस्थितियां हैं, जबकि जब हम अभी एक्ट पढ़ेंगे या धाराएं पढ़ेंगे तो उसमें कुछ विशेष परिस्थितियां होंगी, उसमें दंड अलग अलग रहेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पे याद रखिएगा सामान्य परिस्थितियों में अधिकतम दंड कितना है, जुर्माना है 500 रुपए और कारावास है 6 माह। मतलब या तो जुर्माना 500 रुपए लगेगा या कारावास 6 माह लगेगा, अथवा दोनों ही लग सकते हैं, तो आप इसको याद रखिएगा। उसके बाद एक और लाइन मैंने इसमें ऐड की है कि जो छुआछूत शब्द है ना तो ये संविधान में कहीं वर्णित है और ना ही कहीं अधिनियम में उसको परिभाषित किया गया है। तो आप इतने फैक्ट को बार बार रिवाइज करिएगा, आप इससे नोट्स भी बना सकते हैं। और इनके अलावा भी आपको ऐसा लगता है कहीं से कि ये इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आप उन्हें भी इसमें ऐड कर लीजिएगा और प्लीज़ बार बार उसे रिवाइज करते रहिए, ठीक है। हम लोग इसके पार्ट 2 में जो हमने अभी यहाँ पे देखा कि इसमें कुल कितनी धाराएं हैं, तो इसमें टोटल है 17 धाराएं और इन्हीं 17 धाराओं को हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे। उसके तहत क्या क्या सजाओं का प्रावधान किया गया है, क्या उसमें वर्णित है, किस चीज़ का उल्लेख किया गया है, इसके बारे में जानेंगे। और इसमें जो जो सजाएं दी गई हैं, जो कारावास है, जुर्माना है, जिस प्रकार से क्वेश्चन बनते हैं, हम उसके बारे में जानेंगे, ठीक है।
तो आज के पार्ट में सिर्फ इतना ही। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया, समझ में आया, तो प्लीज़ लाइक कर दिया करें इसे, और कमेंट और शेयर करें इसे अधिक से अधिक, और इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि जो भी मैं नए वीडियोज़ इसमें अपलोड करूं या सर द्वारा या एकेडमी द्वारा जो भी वीडियोज़ इसमें आएंगे तो आपको नोटिफिकेशन उसका मिल जाएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक के लिए जय हिंद and thank you for watching.